हरदोई के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बावन में स्थापित करने को ऑक्सीजन प्लांट के लिए शनिवार को करीब एक बजे सदर विधायक ने जिला अधिकारी अवनीश कुमार की मौजूदगी में निरीक्षण किया। इसके बाद अधिकारियों ने कोविड अस्पताल का निरीक्षण कर व्यवस्थाएं जांची। सी एच सी में कोरोना संक्रमित के लिए उपलब्ध संसाधनों का जायजा लिया। बावन सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में कोरोना संक्रमित मरीजों को इलाज के लिए ऑक्सीजन प्लांट की स्थापना की जाएगी। उत्तर प्रदेश लघु उद्योग विकास निगम की ओर से ऑक्सीजन प्लांट की स्थापना कराई जाएगी। इसका शुभारंभ सदर विधायक नितिन अग्रवाल के द्वारा प्लांट शुभारंभ किया जाएगा। सदर विधायक व जिला अधिकारी अविनाश कुमार उत्तर प्रदेश लघु उद्योग विकास निगम के कोविड अस्पताल का निरीक्षण किया। सदर विधायक ने कहा कि क्षेत्र में कोरोना पीड़ित मरीजों को अब ऑक्सीजन के अभाव में दम नहीं तोड़ना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य कर्मी बेहतर इलाज कर कोरोना संक्रमितों को ठीक करें।
कोविड महामारी आपको भी पता है, हम सब लोग मिलकर इसे लड़ाई लड़ रहे हैं। आ, पिछले दिनों भी देखा गया कि इस, आ, क्योंकि जो सेकेंड वेव आई, फर्स्ट वेव में तो इतनी ऑक्सीजन की प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सेकेंड वेव में ऑक्सीजन की काफ़ी कमी हम लोग ने महसूस करी और हम लोग का सबका प्रयास यही था कि ऑक्सीजन की कमी को दूर करें। इसलिए मैंने अपनी विधायक निधि से सी एच सी को ऑक्सीजन प्लांट के लिए पैसा दिया था। आज हम लोग, मैं, हमारे ज़िले के डिस्ट्रिक्ट जिलाधिकारी महोदय और सभी पूरी टीम यहाँ पे है। इसका काम जल्दी शुरू होने जा रहा है और हम लोग का प्रयास यही है कि जनपद हरदोई आत्मनिर्भर हो जाए ऑक्सीजन सप्लाई में, जिससे आगे अगर कोई और भी कोई तीसरी वेव की जो आशंका जताई जा रही है अगर वो आती है तो ऑक्सीजन की कमी हम जनपद में ना हो। प्राइम मिनिस्टर केयर फंड से, पी एम केयर फंड से डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में एल टू में ऑक्सीजन प्लांट की स्थापना हो रही है। यहाँ मैं अपनी निधि से दे रहा हूँ और भी माननीय विधायकों ने अपने अपने क्षेत्रों में दिया है। मुझे उम्मीद है कि जून के आखिरी हफ्ते में या जुलाई के पहले हफ्ते तक हम यहाँ पे ऑक्सीजन प्लांट की शुरुआत कर देंगे और अगर आगे ज़रूरत पड़ेगी, मरीज अगर कोई वेव तीसरी आती है तो मरीजों को यहाँ पे एडमिट करके उस ऑक्सीजन की कमी को पूरा किया जा सकता है।
तो जनपद के माननीय जनप्रतिनिधि हमारे माननीय विधायक नितिन अग्रवाल जी द्वारा अपनी विधायक निधि से सी एच सी बावन में ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट के लिए अपनी निधि से सत्तर लाख रुपए दिए हैं। उसी के क्रम में यहाँ पे तीस बेड पे हम लोग की तीस बेड पर हम लोग ऑक्सीजन युक्त बनाने के लिए आज हम लोगों ने यहाँ का निरीक्षण, स्थलीय निरीक्षण किया था। स्थलीय निरीक्षण में हम लोग ये देख रहे थे कि यहाँ पे बिजली की क्या व्यवस्था है और जनरेशन बैकअप की क्या व्यवस्था है, पाइपलाइंस कहाँ पे लगेंगी। उसी के क्रम में निरीक्षण किया गया और जो भी समस्याएं जैसे इंजीनियर ने बताई कि सर हमें बिजली का एक्सटेंशन या लोड बढ़ाना पड़ेगा, तो उसके लिए हमें आगे कार्य योजना बनानी है कि हम उसे कैसे करेंगे, तो उन्हीं सब पे मंथन किया गया। माननीय विधायक जी ने भी निर्देश दिए हैं कि किस प्रकार से हम लोग इसको कितने निर्धारित समय सीमा के अंदर हम इसको सुचारू रूप से संचालित करें। तो हमारे जो प्रयास यही है कि माननीय विधायक जी की जो मंशा है और जो माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश हैं कि प्रत्येक सी एच सी पे आप लोग कोशिश करिए कि ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट स्थापित हो, उसी के क्रम में हम लोग यहाँ पे।